Hi all, Sujok therapy एक साउथ कोरियन ट्रीटमेंट मेथड है। ये एनर्जी लेवल पर काम करती है। Sujok का अर्थ होता है सु मतलब हैंड एंड जोक मतलब लेग। अगर आप अपने हाथ को इस तरीके से रखें तो आपको ये जो अपर वाला पार्ट है, ये वाला हेड का और ये दो हाथ का और ये दो पैर जैसे दिखेंगे, अगर आप ऐसे करके अपने हाथ को रखेंगे तो। तो इसमें मैं आपको समझाता हूँ ये कैसे हैं। आप ये चार फिंगर्स को देखिए, इसमें सब में तीन तीन जॉइंट्स आपको दिखेंगे और ये वाला जो फिंगर है सिर्फ इसमें आपको दो जॉइंट दिखेंगे। ये हमारा मेन पार्ट हो गया body का, ये वाला पार्ट। इसमें जो दो फिंगर्स, ये साइड साइड वाले जो फिंगर है, ये दो हाथ के पॉइंट्स हैं, ये लेग्स के हैं और ये हेड का। हेड वाले में आप देखो, ये जो अपर जॉइंट है ये हमारे ये वाला एरिया का जॉइंट है। इसके नीचे वाला जो जॉइंट है ये हमारे ये नीचे वाला जॉइंट है। इसके बाद जो हाथ के जॉइंट हैं इसमें आपको तीन जॉइंट जो दिख रहे हैं, ऊपर वाला शोल्डर जॉइंट, फिर एल्बो जॉइंट, ये रिस्ट जॉइंट। ऐसे ही इस हाथ में भी ये दो जो दो लेग के जॉइंट हैं, इसमें ये दो हैं हिप के जॉइंट, ये नीज जॉइंट और ये एंकल जॉइंट। इस तरीके से हमारे पूरे body का करस्पॉन्डेंस है इस पर। यहाँ पर जो एरिया है नेक वाला, यहाँ से नीचे आते जाएंगे तो यहाँ चालू हो जाएगा हमारा लंग्स, ये हार्ट का पॉइंट हो गया यहाँ पर। इस तरीके से यहाँ लीवर, गॉल ब्लैडर, स्टमक और इधर हो जाएगा हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और दो फिंगर के बीच में से रेक्टम एरिया क्रॉस करेगा, यानी यूरिनरी ब्लैडर और रेक्टम एरिया का ये वाला पार्ट हो जाएगा। वैसे ही बैक साइड में जो हमारा यांग साइड है, यांग और इन क्या होता है, पीछे वाले साइड को यांग बोलते हैं, आगे वाले साइड को इन बोलते हैं। वैसे ये इन पार्ट हो गया, ये यांग पार्ट हो गया। यहाँ पर हमारे सर्वाइकल, थोरेसिक, ये सब सब हड्डी का मिल जाएगा आपको पॉइंट। दोनों फिंगर्स के बीच में आकर के कॉकिक्स पॉइंट यहाँ पर आपको मिलेगा रेक्टम का। तो इस तरीके से हम जब भी किसी ऑर्गन में हमारे प्रॉब्लम हो मेन body के, तो हम हाथ पे और पैरों पे उसका उपचार करते हैं, जिसे बोलते हैं Sujok therapy. अब इसके ऊपर अगर हमने मैग्नेट्स लगा दिए तो इसे मैग्नेट थेरेपी बोल सकते हैं। इस पर अगर हमने सीड लगा दिया तो सीड थेरेपी हो गई। अगर इस पर हमने कलर लगा दिया तो कलर थेरेपी हो गई। और अगर हम इस पर मोक्षा करते हैं, मोक्षा मतलब होता है एक हर्बल्स डाल करके एक, एक सिगरेट जैसा बनता है, उसे हम यहाँ पे गर्म करने के लिए, उस पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए उस पर हीट करते हैं, ताकि वहाँ से एनर्जी का फ्लो हो और हमारा जो स्पेसिफिक ऑर्गन है उस पॉइंट पर वो हील हो जाए, वो क्योर हो जाए। इसको बोलते हैं मोक्षा ट्रीटमेंट। इसी तरीके से अगर हम वहाँ पे नीडल अप्लाई कर रहे हैं तो वो नीडलिंग थेरेपी हो गया या नीडल थेरेपी हो गया। तो इस तरीके से अलग अलग चीज़ों को अप्लाई करके ट्रीटमेंट करने के तरीके को ही अलग अलग नाम दे दिया गया है। अगर इससे रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस पर कंप्लीट कोर्स मैं जल्द लेकर के आने वाला हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। Thank you.